Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। Daily current affairs में आज हम 14 नवंबर 2022 के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। और दोस्तों, आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आज का पहला क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो ये इंग्लैंड ने जीता है। किसको हरा करके जीता है? पाकिस्तान को हरा करके जीता है। तो इंग्लैंड ने पाकिस्तान को 5 विकेट से हरा करके टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का खिताब अपने नाम किया है। दोस्तों, ये जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है 2022 का, ये किस देश में आयोजित किया गया था? तो ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया गया था। भारत जो है सेमीफाइनल में इंग्लैंड से हार गया था। और दोस्तों, एक और पॉइंट याद रखिएगा कि जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का फाइनल हुआ था ये एमसीजी क्रिकेट ग्राउंड में हुआ था, यानी कि मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का फाइनल हुआ था। और याद रखिएगा कि जो इंग्लैंड की टीम है उसने दूसरी बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब जीता है और दुनिया की पहली ऐसी क्रिकेट टीम बन गई है इंग्लैंड जिसके पास अभी वर्तमान में वनडे का वर्ल्ड कप भी है और टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप भी है। यानी दोनों वर्ल्ड कप, यानी वनडे की चैंपियन टीम कौन है? इंग्लैंड है। और टी ट्वेंटी की चैंपियन टीम कौन है? इंग्लैंड है। तो इस प्रकार की वह दुनिया की पहली टीम बन गई है। दोस्तों, जो इंग्लैंड के कप्तान थे वो कौन थे? जोस बटलर। और पाकिस्तान के कप्तान कौन थे? बाबर आजम। और पाकिस्तान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में एक सौ सैंतीस रन बनाए थे और इंग्लैंड ने 19 ओवर में 5 विकेट खोकर के 138 रन बनाए थे। फाइनल मैच में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी यानी फाइनल मैच के प्लेयर ऑफ द मैच रहे, प्लेयर ऑफ द मैच रहे हैं कौन? सैम करन, जो कि इंग्लैंड के बॉलर हैं। उन्होंने 12 रन देकर 3 विकेट हासिल किए। इसके अलावा प्लेयर ऑफ द सीरीज कौन रहे हैं? तो वो रहे हैं इंग्लैंड के सैम करन, जिन्होंने पूरे टूर्नामेंट में 13 विकेट हासिल किए हैं। अगला प्रश्न है, मूडीज की संशोधित रिपोर्ट के अनुसार 2022-23 में भारत की अनुमानित सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी वृद्धि दर क्या है? यानी दोस्तों, मूडीज जो है वो क्या है सबसे पहले ये समझते हैं। तो यह एक रेटिंग एजेंसी है जो कि रेटिंग दे, देती है और ये बताती है कि किस देश की जीडीपी किस प्रकार से बढ़ेगी। तो उसने अभी हाल ही में ये कहा है कि जो भारत की जीडीपी है वो आगे यानी 2022-23 में 7% की दर से आगे बढ़ेगी बढ़ेगी। इससे पहले उसने मई में ये बताया था कि 8.8% की दर से बढ़ेगी, लेकिन सितंबर में उसने कहा कि जो जीडीपी है वो 7.7% की दर से बढ़ेगी। इसके अलावा दोस्तों, जो एशियाई विकास बैंक है उसने भी जो भारत की जीडीपी है उसको सात प्रतिशत की दर से बताया है कि आगे बढ़ेगी। और भारत का जो राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय है यानी एनएसओ है, उसने भी ये बताया है कि जो भारत की जीडीपी है वो नौ दशमलव दो प्रतिशत की दर से आगे बढ़ेगी। आईएमएफ ने ये कहा है कि भारत की जो जीडीपी है वो सात दशमलव चार प्रतिशत की दर से आगे बढ़ेगी। अब ये जीडीपी क्या होता है? तो दोस्तों ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट इसका फुल फॉर्म होता है। और इसका उद्देश्य क्या है, इसका तात्पर्य क्या है? तो दोस्तों किसी देश की जीडीपी से तात्पर्य है उस देश की सीमाओं के अंदर एक निश्चित समय अवधि में पैदा होने वाले सभी घरेलू उत्पाद और सेवाओं के मूल्यों का योग है। यानी दोस्तों एक निश्चित समय अवधि में अगर किसी देश की सीमाओं के अंदर जो प्रोडक्ट प्रोडक्ट बन रहे हैं या जो सेवाएं उत्पन्न हो रही हैं उनका जो कुल योग होता है, उनके जो मूल्यों का कुल योग होता है, उसे हम जीडीपी बोलते हैं। और जीडीपी को कैलकुलेट करने के लिए तीन माह की समय अवधि होती है या फिर एक साल की समय अवधि होती है। दोस्तों उत्पाद का मतलब क्या होता है कि जैसे कृषि उत्पाद, कृषि प्रोडक्ट बनते हैं, प्राइवेट या सरकारी कंपनियों के द्वारा जो भी प्रोडक्ट बनाए जाते हैं उन्हें हम उत्पाद कहते हैं। सेवा का मतलब क्या है कि सेवा में हम किसी से कोई काम लेते हैं, कोई प्रोडक्ट नहीं बनता है बल्कि कोई काम लेते हैं। जैसे डॉक्टर्स क्या करता है, तो दोस्त, दोस्तों डॉक्टर्स कोई प्रोडक्ट तो उत्पाद दे, दे, उत्पादित नहीं करता है, प्रोडक्ट तो बनाता नहीं है, वो अपनी सेवा देता है। इंजीनियर भी सेवा देता है, लॉयर, आर्किटेक्ट, ये सभी जो है सेवा देते हैं, तो इन्हें हम सेवा के क्षेत्र में रखेंगे। और प्रोडक्ट का मतलब है किसी चीज का बनना। अगला प्रश्न है, स्विट्जरलैंड पर्यटन ने किसे अपना मैत्री दूत नियुक्त किया है? तो दोस्तों स्विट्जरलैंड पर्यटन के मैत्री दूत क्यों कौन नियुक्त किए गए हैं? तो वो नियुक्त किए हैं नीरज चोपड़ा। तो भारत के जैवलिन थ्रोवर हैं कौन? नीरज चोपड़ा, जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2020 में गोल्ड मेडल हासिल किया था जैवलिन थ्रो में। तो अब वो स्विट्जरलैंड पर्यटन के मैत्री दूत बन गए हैं, यानी अब वो स्विट्जरलैंड का पर्यटन जो है उसको बढ़ावा देंगे और भारतीयों को इनकरेज करेंगे कि वो भी स्विट्जरलैंड में जाकर के पर्यटन कर सकते हैं। दोस्तों अभी हाल ही में जो नीरज चोपड़ा थे वो चर्चा में थे, क्योंकि जो स्विट्जरलैंड का लुसाने है वहां पर ओलंपिक संग्रहालय है, तो उसमें उन्होंने अपना वो भाला दान किया हुआ है जिससे उन्होंने टी ट्वेंटी टोक्यो ओलंपिक 2020 में गोल्ड मेडल हासिल किया था। इसके अलावा दोस्तों जो ओलंपिक संग्रहालय है या ओलंपिक म्यूजियम है उसमें मेरी कॉम के दस्ताने भी रखे हुए हैं और ध्यानचंद की हॉकी भी रखी हुई है।
स्विट्जरलैंड की बात आई है तो स्विट्जरलैंड की जो कैपिटल है वो है वर्न, और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो कौन है? इग्नाजियो कैसिस हैं। और यहाँ की जो मुद्रा है वो है स्विस फ्रैंक, और यहाँ पर भाषाएं बोली जाती हैं फ्रेंच, जर्मन, इतालवी और रोमांस बोली जाती है। दोस्तों जो स्विट्जरलैंड है वो यूरोप महाद्वीप में है और इसके जो पड़ोसी देश हैं वो हैं फ्रांस, जर्मनी, ऑस्ट्रिया और इटली। ठीक है, अगला प्रश्न है, नितिन गडकरी ने किस क्षेत्र के लिए एक दशमलव छह लाख करोड़ रुपए की नई परियोजनाओं की घोषणा की है? तो नितिन गडकरी जी के द्वारा पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए एक दशमलव छह लाख करोड़ की नई परियोजनाओं की घोषणा की है। इसमें क्या होगा कि जो ब्रह्मपुत्र नदी है उसके किनारे पर सड़कें बनाई जाएंगी, पुल बनाए जाएंगे, तो इस प्रकार से ये प्रोजेक्ट चलाया जाएगा। पूर्वोत्तर के राज्य कौन कौन से होते हैं? तो अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा और सिक्किम, यानी कुल मिलाकर के सात ऐसे राज्य हैं जो पूर्वोत्तर के राज्यों के अंतर्गत आते हैं। जो गुवाहाटी है उसको पूर्वोत्तर का प्रवेश द्वार कहा जाता है। देखिए दोस्तों, मैप में आप देख लीजिएगा, ये है पूर्वोत्तर के राज्य, जिसमें आपको अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, असम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा दिखाई दे रहे हैं। और जो दिसपुर है, और ये कैपिटल है किसकी? असम की। और ईटानगर कैपिटल है किसकी? अरुणाचल प्रदेश की। आपको एक पॉइंट और याद रखना है कि जो सिक्किम है ये पूर्वोत्तर के राज्यों में नहीं आता है। अगला प्रश्न है, भारत में महिला क्रिकेट के विकास में भूमिका निभाने वाले कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो दोस्तों भारत के महिला क्रिकेट को विकसित करने वाले कौन थे? महेंद्र कुमार शर्मा, तो उनका हाल ही में निधन हो गया है। और दोस्तों 1970 के दशक में उन्होंने महिला क्रिकेट का विकास जो है वो बहुत किया है और उसके लिए उन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तो उनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। और वो महिला क्रिकेट संघ के संस्थापक सचिव थे। 1978 में उन्होंने पहले महिला विश्व कप की मेजबानी के लिए भारत के प्रभारी के रूप में काम किया और 1976 में उन्होंने दोस्तों बहुत ही कोशिश की कि जो महिलाएं हैं वो क्रिकेट भी खेल, टेस्ट क्रिकेट भी खेलें। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से याद रखना है आपको कि महेंद्र कुमार शर्मा जो हैं उनका हाल ही में निधन हो गया है। अगला प्रश्न है, भारत और कंबोडिया के बीच संस्कृति, वन्य जीवन और स्वास्थ्य के क्षेत्र में कितने समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो चार समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं। और जो भारत के उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़, वो कंबोडिया की यात्रा पर गए हुए हैं। तो वहां के जो प्रधानमंत्री हैं, यानी कंबोडिया के जो प्रधानमंत्री हैं हुन सेन, उनसे मुलाकात हुई और संस्कृति, वन्य जीवन और हेल्थ को लेकर के चार समझौते हुए हैं।
तो दोस्तों इसमें स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय और कंबोडिया के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के बीच में चिकित्सा के क्षेत्र में समझौता हुआ है। इसके अलावा दोस्तों कंबोडिया में बाघों को फिर से लाने के संबंध में दूसरे समझौते ज्ञापन पर भी हस्ताक्षर किए गए हैं, यानी भारत से कंबोडिया में बाघ जाएंगे इस पर भी समझौता हुआ है। कंबोडिया देखिएगा दोस्तों एशिया महाद्वीप में है और यहाँ की जो कैपिटल है वो है नोम पेन, मुद्रा है कंबोडियन रियल, राष्ट्रीय खेल है यहाँ का फुटबॉल और इसके जो पड़ोसी देश हैं वो हैं थाईलैंड, लाओस और वियतनाम। अंकोर वाट मंदिर याद रखिएगा ये किस देश में है? कंबोडिया में है। देखिए दोस्तों आज हम वर्तमान में कौन क्या में डिस्कस करेंगे। राज्यपाल। पिछले लेक्चर में भी हमने राज्यपाल डिस्कस किए थे, तो 10 राज्यपाल डिस्कस किए थे। अब हम नेक्स्ट 10 राज्यपाल डिस्कस कर रहे हैं। कर्नाटक के कौन है? थावरचंद गहलोत, केरल के आरिफ मोहम्मद खान, मध्य प्रदेश के मंगूभाई छगनभाई पटेल, महाराष्ट्र के भगत सिंह कोश्यारी, मणिपुर के ला गणेशन, मेघालय के बीडी मिश्रा, मिजोरम के हरिबाबू कंभमपति, नागालैंड के जगदीश मुखी, ओडिशा के प्रोफेसर गणेशी लाल हैं और पंजाब के बनवारी लाल पुरोहित हैं। तो ये कुछ राज्यपाल हैं, इनको आप नोट करिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो ऐप को डाउनलोड कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या फिर आप अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, Studykar सर्च करेंगे तो आपको हमारा ऐप मिल जाएगा और वहां पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएंगी। अगला प्रश्न है, आईसीसी के दूसरे कार्यकाल के लिए अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो वो चुने गए हैं ग्रेग बार्कले। ग्रेग बार्कले का संबंध किस देश से है? याद रखिएगा ये न्यूजीलैंड के हैं। तो अब वो फिर से आईसीसी के अध्यक्ष बन गए हैं और उन्हें सर्वसम्मति से चुन लिया गया है। इसके अलावा बीसीसीआई के जो, जो सचिव हैं जय शाह, वो भी दोस्तों वित्त वाणिज्यिक मामलों की समिति के प्रमुख बनाए गए हैं, जो कि आईसीसी की समिति है। देखिए दोस्तों यहाँ पर आईसीसी की बात आई है तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल और इसकी स्थापना 15 जून 1909 को की गई थी। इसका हेडक्वार्टर दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में है और दोस्तों यह क्रिकेट की ग्लोबल गवर्निंग बॉडी है, यानी पूरे विश्व में क्रिकेट को कंट्रोल करने वाली संस्था है। और आईसीसी के वर्तमान सदस्य 108 हैं, जिसमें से 12 पूर्ण सदस्य हैं और 96 सदस्य सहयोगी सदस्य हैं। अगला प्रश्न है, ब्रिटेन के राजा ने किसी ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया है? तो बैंकी रामकृष्णन को अभी हाल ही में जो ब्रिटेन के राजा हैं उन्होंने ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया है। तो दोस्तों नोबेल पुरस्कार विजेता है कौन? प्रोफेसर बैंकी रामकृष्णन। तो उन्हें ब्रिटेन के जो राजा हैं चार्ल्स तृतीय, तो उनके द्वारा विज्ञान के क्षेत्र में उनके विशिष्ट कार्य के लिए ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों 2009 में बैंकी रामकृष्णन को राइबोसोमल संरचना के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। इसके अलावा 2012 में उन्हें महारानी एलिजाबेथ के द्वारा नाइट की भी उपाधि दी गई थी।
अगला प्रश्न है, तीन दिन का कृषि मेला और प्रदर्शनी किस राज्य में शुरू हुई है? तो ये मध्य प्रदेश में शुरू हुई है। ठीक है दोस्तों, मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, तो उनके द्वारा इस कृषि मेले का मुरैना में उद्घाटन किया गया है। कहां पर? मुरैना में उद्घाटन किया गया है। और इस कृषि मेले में चंबल ग्वालियर अंचल के लगभग पैंतीस हजार किसान जो हैं वो शामिल हो रहे हैं। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय रबड़ उद्योग संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दोस्तों रमेश केजरीवाल जो हैं वो अखिल भारतीय रबड़ उद्योग संघ के अध्यक्ष बने हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है दोस्तों। ये थे आज के महत्वपूर्ण current affairs के क्वेश्चन। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का खिताब किसने जीता है? पाकिस्तान, भारत, ऑस्ट्रेलिया या इंग्लैंड? जो भी इसका राइट आंसर हो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और जितनी भी आपको एक्स्ट्रा जानकारी प्राप्त हो वो भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताया करिएगा। दोस्तों ऐप को डाउनलोड कर लें, वहां पर पीडीएफ मिल जाएगा। स्टडी मटेरियल पर जाएंगे तो पीडीएफ मिल जाएगा। मंथली current affairs और जो भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ है वो सभी उपलब्ध हैं वहां पर। और अगर लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों को सभी social media प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।